हेलो दोस्तों वेलकम टो डिएजडी कार्स और भाई आपके सामने हैं मारुत्ती की लेजिनरी कार इस गाड़ी ने कई बार ये साबित कर दिया है कि चाहे लोग इसको टीन का डबा कहें बोक्सी कहें कुछ भी कहें लेकिन ये गाड़ी अपने आप में जबरदस्त है और लो अपनी अपनी है और अपनी requirements के एसाब से आपको हमेशा गाड़ी भी लेनी चीए क्योंकि आप पैसा लगा के अगर खुस नहीं है गाड़ी से तो उस गाड़ी को लेने का कोई फाइदा नहीं है वैगनार का LXI CNG variant आपके सामने है फिचर्स की बात करें तो हेलोजन headlight रिल है वो क्रूम पनीस के साथ में आपको मिलती है फ्रंट और साइड का जो कंबाइन लुक है वो यहां से आप देख लीजिए साइड में तो LXI यानि की बेस मोडल में 13 इंची टायर्स आपको मिलते है श्टील वील के साथ में बोडी क्लैडिंग गाड़ी में नहीं मिल मिलती है 155 mm की जो ग्राउंड क्लेरंस है वो मिल जाती है ABS और EBD के साथ में फ्रंट में डिस्क और रियर में जो ड्रम ब्रेक्स हैं वो दिये गए हैं साइड में जो मोल्डिंग आप देख रहे हैं वो एज एससरी यहां पे लगाई गई है टर्न इंडिकेटर्स फेंटर आप लगाई है लगाई है और कई लोग सको गाड़ी में तुलना कर देते हैं खेर स्कोर्पियो सकोर्पियो है और वैगनार वैगनार है हेलोजन में जो टेल लाइट है वो आपको मिलती है क्रोम फनिस के साथ में नंबर प्लेट एपलिक मिल जाती है पारकिंग सेंसर्स और जो रिफलेक्टर्स हैं वो पीछे बंपर पे दिये गए और पीछे स्किड प्लेट का जो डिजाइन है वो बंपर पे आपको मिल जाता है चाबी की बात करें तो दोनों ही चाबीया नोर्मल आपको मिलती है यानि कि रिमोट कंट्रोल चाबी एक्स्ट्रा पैसे दे के आप शोरूम से आफ्टर मार्केट लगवा सकते हैं इंटीर देखें तो दरवाजा जो है वो पूरा का पूरा ब्लेक कलर में ही आपको मिलता है ब्लेक फिनिस में डोर एंडल स्मार्ट लोक सिस्टम मिल जाता है दो पावर विंडोज मिलती है फ्रंट वाली और जो ड्राइवर विंडो है वो वन टच डाउन के साथ में आपको मिलती है वन टच अप के साथ में नहीं मिलती है लोक अलोक के बटन्स मिल रहे है यानि कि सेंटर लोकिंग गाड़ी में आपको जरूर मिल जाती है ओ आर्वेम्स को आप बाहर से ही एडजेस्ट या फोल्ड कर सकते हैं bottle holder और speaker लगाने की जो जगे हैं वो दरवाजे पे आपको मिल जाती है driver seat की height adjust आप इस variant में नहीं कर सकते हैं fabric में ही जो seats हैं वो आपको मिलती हैं लेकिन जो seat cover हैं वो as accessories यहाँ पे लगाए गए हैं fix headrest ही wagonar में आपको मिलते हैं base model में और जो dashboard की look है वो dual tone के साथ में base model से ही आपको मिलनी शुरू हो जाती है driver के right side में light के controls और ESP का जो button है वो आपको मिल रहा है यानि कि CNG हो, petrol हो, base model हो या top model हो ESP आपको हर model में भाई यहाँ पे मिल जाएगा उसी के पास में petrol और CNG का जो converting button है वो आपको मिल रहा है openable और closable AC vents दिये गए और यह है गाड़ी का MID meter बिलकुल simple look में normal सा जो MID meter है वो आपको मिलता है speedometer आप देख सकते हैं RPM meter देखने का कोई option यहाँ पे नहीं मिलता है बाकी की जो information है वो center में digitally आप देख सकते हैं instantaneous mileage, distance to empty, average fuel consumption और gear shift indicator जैसे जो features हैं वो इस variant में भी आपको मिल जाते हैं steering पे आएं तो कोई भी sound control आपको steering पे नहीं मिलता है black finish के साथ में round shape का जो steering है वही आपको मिलता है dual airbags के साथ में गाड़ी आती है और steering को आप adjust नहीं कर सकते हैं यानि कि fixed steering ही मारुत्ती वेगनार के base model में आपको मिलता है 12 volt का accessory outlet मिलता है 5 speed manual transmission के साथ में गाड़ी आती है और जो dual tone है वो बिलकुल gear तक आपको मिल रही है यहाँ पे पीछे भी कोई space आपको इस गाड़ी में नहीं मिलता है normal glow box मिल रहा है document वगरा रखने के लिए और जो IRVM है वो भी normal है cabin light मिल जाती है लेकिन vanity mirror कोई से 20 sun visor पे आपको नहीं मिलेगा fix grab handle सी आपको वैगनार के base model में मिलेंगे यानि कि अगर आपने काम चलाना है कम बजट में तो वैगनार का base model आप ले ले अगर आपको features के साथ में गाड़ी चीए तो उपर वाले जो variants हैं उनकी तरफ आप जा सकते हैं rear में आए तो rear दरवाजे की भी जो look है वो पूरी black color के साथ में आपको मिलती है लेकिन normal window का जो handle है वही आपको पीछे मिलता है थोड़ी से मैनज जरूर आपको यहाँ पे करने पड़ेगी bottle holder और speaker लगाने की जगें पीछे भी दरवाजे पे आपको मिल जाती है और यह मारुत्ती वैगनार की rear sitting और rear sitting के चलते यह गाड़ी इतना बिकती है fix headrest आपको मिल रहे हैं rear parcel tray मिल जाती है bench fold के साथ में जो seat है वो मिल रही है और उची seat है बैटने में पूरा आराम आपको मिलेगा पूरा space मिलेगा और तीन लोग आराम से इस गाड़ी में बैट सकते हैं बाकी hatchback के मुकाबले में जादा आराम से लोग इस गाड़ी में बैट सकते हैं 6 feet height के इसाब से जो space है वो मुझे बढ़िया मिल रहा है यहाँ पे leg room हो, thai sport हो, आराम से आदमी यहाँ पे बैट सकता है rear seat पे बैटने के बाद जो dash board की look है वो आप यहाँ से देख सकते हैं boot की अगर बात करें तो power boot आपको मिल रहा है पीछे lever दिया गया है और यह है बाई CNG cylinder के साथ में मारुत्ति वैगनार का boot यानि कि cylinder के उपर भी 10 inch के लगबग का जो space है वो आपको खाली मिलता है और आप पूरा जो समान है वो इस गाड़ी में रख सकते हैं और किसी hatchback में CNG fitting के साथ में समान रखने की जो जगह हैं वो मारुत्ति वैगनार के जितनी आपको नहीं मिल सकती है और यही कुछ advantage है जो कि मारुत्ति वैगनार को top selling hatchback बनाती है क्योंकि CNG के साथ में इतना सारा space और किसी गाड़ी में अभी तक आपको नहीं मिलता है लेकिन safety जो है वो इस गाड़ी में आपको कम मिलती है जो लोग safety चाते है priority है safety उनके लिए तो इस गाड़ी की तरफ ना जाके और गाड़ीयों की तरफ जा सकते हैं लेकिन अगर service चीए, resale चीए, mileage चीए तो भाई मारुत्ति वैगनार की तरफ बिलकुल clearly आप जा सकते हैं अब बात कर लेते हैं stop selling गाड़ी के engine के बारे में तो मारुत्ति वैगनार में 998 CC, 56 BHP, 82 NM torque और 34 km पर केजी की mileage के साथ में एक किलो gas में 34 km तक की जो mileage है वो वैगनार आराम से दे देती है इस गाड़ी में 3 cylinder K10C petrol engine दिया गया है जिसकी की जो performance है वो काफी बढ़िया है और इन सब चीजों के चलते ही लोग इस गाड़ी को इतना खरीद रहे हैं और ये चीज मैं अपने से नहीं कह रहा हूँ उन लोगों को देखते हुए कह रहा हूँ कि जिन्होंने अप्रेल 2023 में इस गाड़ी को top selling car बनाया है यानि कि 20,000 से उपर लोगों ने इस गाड़ी को खरीदा है तो इतने लोग जब गाड़ी को खरीद रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो इस गाड़ी में ऐसा है कि जो ये गाड़ी इतना बिक्ती है बाकी सोच अपनी अपनी है requirements अपनी अपनी है अपने इसाब से आप गाड़ी चूज करें क्योंकि पैसा आपका है चोईस भी आपकी ही है अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी के प्राइसिंग के बारे में तो मारुत्ती वेगनार का जो LXI CNG यानि की बेस मोडल है CNG के साथ में उसकी जो एक्शोरूम प्राइस है वो है 6,44,000 रुपए और ये गाड़ी ओन रोड आपको पढ़ती है 7,47,000 की लेकिन 25,000 के लगब आपको मिल सकता है अब चोईस आपकी है कि आप कौन सी गाड़ी अपने लिए पसंद करते हैं तो रिक्वाइर्मेंट्स आपकी जैसे ही मेट होती हैं मारुत्ती वेगनार के साथ में तो आप इस गाड़ी की तरह बिलकुल जा सकते हैं यही था आज का वीडियो अगर वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक्यो दोस्तों